हेलो एवरीवन, मैं Anita Thakur, welcome to my YouTube channel. और आज हम लोग class twelfth political science chapter seventh का सेकेंड पार्ट जो है वो डिस्कस करने वाले हैं, जिसका नाम है TRADITIONAL NOTION OF SECURITY। आज हम लोग TRADITIONAL NOTION जो है वो EXTERNAL पढ़ने वाले हैं, जिसमें देखा गया है कि बहुत सारे SECURITY के हम लोगों ने स्टडीज़ करी और बहुत सारी जगह से हम लोगों ने सुना भी है कि TRADITIONAL SECURITY को हम लोग डील करते हैं नेशनल SECURITY के साथ, कि एक नेशनल SECURITY की क्या कंसेप्शन होती है। और जब हम लोग TRADITIONAL कंसेप्शन की बात करते हैं, TRADITIONAL कंसेप्शन ऑफ SECURITY की बात करते हैं, तो उसका मोस्टली जो डेंजरस पार्ट है या फिर हम लोग बोल सकते हैं कंट्री को जो डेंजर है, कंट्री को जो भी खतरा होता है, वो मिलिट्री थ्रेट्स उसको प्रोवाइड होते हैं, या मिलिट्री थ्रेट से हम लोग बोल सकते हैं कि उसी को SECURITY कहा जाएगा एक नेशनल SECURITY के अकॉर्डिंगली। तो सबसे पहला सोर्स यहाँ पर जो आएगा या पहला कंपोनेंट हम बोलेंगे कि एक कंट्री जो है वो दूसरी कंट्री को थ्रेट प्रोवाइड करती है, एक मिलिट्री एक्शन से एक नेशन की कोर वैल्यूज़ को हर्ट करना चाहती है। कोर वैल्यूज़ मतलब सॉवरेनिटी और इंडिपेंडेंस या फिर टेरिटोरियल इंटीग्रिटी को हार्म करना चाहती है, जिससे कि वो अप, अपने एरिया का कंट्रोल एक्सपैंड करना चाहती है। ये फर्स्ट कंपोनेंट हम बोल सकते हैं। तो मिलिट्री एक्शन से क्या होगा, ऑर्डिनरी पर्सन्स जो होंगे, जो भी नॉर्मल पॉपुलेशन होगी, सिविलियंस जो होंगे, उनकी लाइफ को ख़तरा हो सकता है। और या फिर हम लोग बोल सकते हैं वॉर से सिर्फ और सिर्फ सोल्जर्स की लाइफ को ख़तरा नहीं होता है, सोल्जर ही नहीं मरते हैं उसमें, आर्मी मैन ही नहीं मरते हैं उसमें, इवन उसमें आदमी और औरतें जो कि सिविलियंस होते हैं उनको टारगेट किया जाता है, ताकि वो लोग जो हैं वो सपोर्ट ना करें। किसको सपोर्ट ना करें मतलब वो इन केस हम लोग ये बोल सकते हैं कि वो कहीं ना कहीं अपनी कंट्री को ही एक एक्सप्लोटेटिव नेचर के नज़रिए से देखना स्टार्ट कर दें, क्योंकि उन्हीं को लगेगा कि हमारी कंट्री के जो भी गवर्नेंस में हैं मिनिस्टर्स वो हमारी प्रोटेक्शन प्रॉपरली नहीं कर सकते। और सेकंड जो मतलब थ्रेट होता है या फिर सेकंड कंपोनेंट हम लोग बोल सकते हैं SECURITY का क्या होता है, उसमें रिस्पॉन्ड किया जाता है एक थ्रेट जो कि वॉर के थ्रू मिल रहा है। एक गवर्नमेंट के पास थ्री बेसिक चॉइसेस होती हैं। कहने का मतलब है एक स्टेट जो है, एक स्टेट गवर्नमेंट जो है, अगर उसके ऊपर किसी भी तरह का वॉर लाइक थ्रेट है तो वो तीन तरह से अपनी चॉइसेस को एक्सप्रेस कर सकती है। फर्स्ट ऑफ ऑल वो सरेंडर कर सकती है खुद को, दूसरा वो प्रिवेंट कर सकती है, खुद को बचा सकती है जिस दूसरी कंट्री ने उसके ऊपर अटैक किया है, या फिर वो क्या कर सकती है उनके साथ कंप्रोमाइज़ करके या मतलब कि अपनी वॉर कॉस्ट को रेज करके, या फिर वो क्या करेगा, अपनी कंट्री को वार से डिफेंड करेगा और दूसरों को वो हरा देगा, जिससे कि क्या होगा, वो जो उनकी आर्मीज़ होंगी, उनका ऑब्जेक्टिव होगा दूसरी कंट्री का, उनको फुलफ़िल नहीं करने दिया जाएगा और उनको पूरी तरह से बाहर निकाल दिया जाएगा अपनी कंट्री से, ठीक है। तो उसके बाद यहाँ पर कुछ गवर्नमेंट जो है, अगर कोई सरेंडर कर देता है तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो अपनी कंट्री की पॉलिसीज़ को भी एडवर्टाइज़ कर दे। मतलब दूसरे नेशन जहाँ पर वो अटैक करने गए थे, जब उन्होंने वहाँ पर दूसरी गवर्नमेंट को सरेंडर कर दिया, मान लीजिए इंडिया पर पाकिस्तान ने अटैक कर दिया, ठीक है, और बाद में वॉर सिचुएशन चल रही थी कि पाकिस्तान को सरेंडर करना पड़ा, तो पाकिस्तान अब ऐसा तो नहीं करेगा ना कि हमारी मिनिस्ट्री को वो अपनी पाकिस्तान की पॉलिसीज़ जो हैं वो एडवर्टाइज़ कर दे, वो बता दे यहाँ पे, ऐसा नहीं कर सकते हैं, ठीक है। SECURITY POLICY जो है वो पूरी तरह से कंसर्न है किसके साथ मिली हुई है कि आप लोगों को कम से कम वार का रिस्क जो है वो लाना है। स्पेशली अगर हम लोग इन शॉर्ट वर्डिंग में बोलें तो वार के रिस्क को रिड्यूस करना ही SECURITY कहा जाएगा या फिर प्रिवेंट करना वार से। कहीं ना कहीं उसे डेटरेंस भी कह सकते हैं, deterrence in the sense relaxation, ठीक है। तो उसके बाद यहाँ पर क्या बताया गया, या तो वो लिमिट करेगा, मतलब कंट्रोल करेगा कि हाँ वार सिचुएशन जो है उसको एक्सटेंड ना किया जाए, या फिर वार को पूरी तरह से वो ख़त्म कर देगा। इसी को डिफेंस कहा जाता है, या फिर इसको डिफेंड भी कह सकते हैं, टू सिक्योर अदर्स भी कह सकते हैं हम लोग, ठीक है। तो TRADITIONAL SECURITY का जो तीसरा कंपोनेंट है उसको बैलेंस ऑफ पावर कहा जाता है। जब कंट्रीज़ जो हैं वो क्या करती हैं, एक दूसरे के साथ अपनी बैलेंस को, सॉरी, अपनी पावर को बैलेंस करने के लिए वो क्या करती हैं, दूसरी कंट्रीज़ को कंट्रोल करना चाहती हैं, उनको कंक्योर करना चाहती हैं, अपने एरियाज़ को एक्सपैंड करना चाहती हैं। और इवन आप लोगों ने ये भी देखा होगा बहुत सारी कंट्रीज़ साइज़ में बड़ी भी होती हैं और वैसे स्ट्रॉन्गर भी होती हैं, तो इसलिए उनका ये मोटिव होता है कि जो बड़ी और स्ट्रॉन्गर पार्ट्स होंगी वो क्या करेंगी, वो दूसरी जो स्मॉलर स्टेट्स होंगी उनको डोमिन उन पर डोमिनेट करेंगी, उनके ऊपर कंट्रोल जमाएँगी, ठीक है। तो उसके बाद उनको ये भी एक क्लू मिल जाता है, एक उनको ये भी साइन मिल जाता है कि अगर ये जो पावरफुल कंट्री है जो कि हमारी ही नेबरिंग है, तो उससे फ्यूचर में हमें थ्रेट हो सकता है या फिर वो हमें क्षति पहुंचा सकती हैं। क्लियर है? अगर हम लोग एग्जांपल लें, कोई भी एक नेबरिंग कंट्री है, वो किसी पर अटैक करने के लिए प्रिपेयर नहीं भी हो रही है, तो उसके पास कोई ऑब्वियस रीज़न भी नहीं है अटैक करने का, तो ऑब्वियसली वो क्या करेगा, एक पावरफुल नेशन जो है वो कभी ऐसा नहीं चाहेगा कि हाँ मैं इस पर अटैक करूँ, लेकिन जो दूसरे नेशंस होंगे जो उनके नेबरिंग होंगे तो उनको तो मोस्टली यही लगता रहेगा कि हाँ इतना पावरफुल हो गया तो मे बी वो अपने एरिया को एक्सपैंड करने के लिए हमारी टेरिटरी के ऊपर अटैक कर सकता है, तो इसलिए उनको ये सब डर लगा रहेगा, ठीक है। तो उसके बाद कुछ गवर्नमेंट्स जो हैं उनका ये मानना होता है कि बैलेंस ऑफ पावर जो है वो बहुत ही एक सेंसिटिव पॉइंट है, जो हर एक कंट्री जो है वो एक्वायर करना चाहती है कि हमारे हाथ में पावर होनी चाहिए, हम ज़्यादा स्ट्रॉन्गर होने चाहिए, हम लोग पूरे वर्ल्ड में डोमिनेट करेंगे। इस तरह की पावर्स जो हैं वो कोल्ड वार के टाइम पर भी देखने को मिली थी। और हर एक नेशन जो है वो बहुत ही हार्ड वर्क करता है ताकि वो बैलेंस ऑफ पावर को मेंटेन करके रखे, बाकी वाली कंट्रीज़ से अबव जो है वो रह सके। स्पेशली जो कंट्रीज़ नियर बाई होती हैं, जैसे मान लीजिए इंडिया है तो इंडिया के नियर बाय पाकिस्तान है या चाइना है, तो वो अपने मतलब स्ट्रॉन्गर रिलेशंस या फिर हम लोग बोल सकते हैं कि वो खुद को स्टेबल पोजीशन पे लाना चाहेंगे कि हाँ हमारी आइडियोलॉजी और पाकिस्तान की आइडियोलॉजी जो है वो डिफरेंस है उसमें, तो उसके बेसिस पर भी हम लोग एक दूसरे से भिड़ सकते हैं, है ना। कन्फ्लिक्ट हुआ हो या पास्ट में, उसके बेसिस पर भी वो अटैक करने की सिचुएशन क्रिएट कर सकते हैं या और किस सिचुएशन क्रिएट कर सकते हैं। तो सबसे बड़ी बात अगर हम लोग यहाँ पे बताएँ, एक जो अच्छा पार्ट है बैलेंस ऑफ पावर को मेंटेन करने का, तो वो हम लोग एक ही बोल सकते हैं कि एक नेशन जो है वो मिलिट्री पावर को इतना ज़्यादा बिल्डअप कर दे, इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बना दे, और साथ में उसकी इकोनॉमी जो है वो भी स्टेबल होनी चाहिए, टेक्नोलॉजिकल पावर भी उसके पास होनी चाहिए। यही मेन चीज़ें हैं जो एक मिलिट्री मिलिट्री पावर को इन्हांस कर सकती हैं, उसको और ज़्यादा इम्प्रूव कर सकती हैं। तो उसके बाद जो फोर्थ कंपोनेंट है TRADITIONAL SECURITY का, वो ये है एक अलायंस बिल्डिंग करी जाए। अलायंस बिल्डिंग कुछ छोटे छोटे स्टेट्स जो हैं, कुछ लेस पावरफुल स्टेट्स जो हैं, वो मिलकर एक ऐसा अलायंस बनाएँ जो एक स्ट्रॉन्गर पावर के साथ मतलब आ, हम लोग बोल सकते हैं उनको अपोज कर सकें, ठीक है। कुछ स्टेट्स मिलकर एक कोलिशन फॉर्म करें, कोऑर्डिनेट करें, अपने एक्शंस इकट्ठे लें, डेटर करें, मतलब डिफेंड कर सकें, मिलिट्री अटैक से एक दूसरे की हेल्प कर सकें, ठीक है। बहुत सारे अलायंसेस जो हैं वो बनाए जाते हैं, या फिर आप लोगों ने कोल्ड वार के टाइम पर भी, जब हम लोग फर्स्ट चैप्टर पढ़ रहे थे उस टाइम पर भी आप लोगों ने पढ़ा होगा, तो टू अलायंसेस फॉर्म किए गए थे। एक जो था उसका नाम था नाटो, जिसका हेड था यूएसए, और वारसा था दूसरा, जिसको किसने बनाया था, यूएसएसआर ने फॉर्म किया था। अब आप लोग मुझे कम, कमेंट करके कमेंट सेक्शन में इन दोनों की इस्टेब्लिशमेंट जो डेट थी वो आप लोग कमेंट सेक्शन में मुझे बताएँगे। क्लियर है? दोनों की वारसो कब इस्टेब्लिश हुआ था और नाटो कब इस्टेब्लिश हुआ था, क्लियर है? ये बताना आप लोगों ने मुझे, ठीक है। देन उसके बाद यहाँ पर ये बताया गया है कि जब एक अलायंस बनाया जाता है तो कुछ नेशंस जो हैं वो रिटन ट्रीटीज़ भी बनाती हैं, वो फेयरली एक आइडेंटिफिकेशन उनको प्रोवाइड करती है कि कौन कौन सी नेशंस जो हैं वो हमें क्या कर सकते हैं, थ्रेट पहुँचा सकते हैं इन फ्यूचर, और कौन कौन से नेशंस जो हैं हमारे अलायंस में जुड़े हुए हैं, तो उनसे कुछ वो एग्रीमेंट साइन करवाते हैं, ठीक है। कंट्रीज़ जो अलायंस में आती हैं वो क्यों अलायंस में आती हैं, क्यों वो ग्रुप फॉर्म करती हैं, क्यों वो एक यूनियन बनाती हैं, ताकि वो इफ़ेक्टिवली पावर को यूज़ कर सकें, मतलब कि बहुत सारी कंट्रीज़ को मिलाकर एक अलायंस बनाएँ जिससे कि वो अपनी मिलिट्री पावर को और ज़्यादा मतलब स्ट्रॉन्ग बना सकें। अलायंसेस जो हैं वो नेशनल इंटरेस्ट के लिए भी बनाए जा सकते हैं और अपने नेशनल इंटरेस्ट को चेंज करने के पर्पज़ से भी बनाए जा सकते हैं। क्लियर है? फॉर एग्जांपल जैसे कि आप लोगों ने कोल्ड वार पढ़ा था तो उसमें बताया गया था कि यूएस ने क्या किया था, इस्लामिक मिलिटेंट्स को अफ़गानिस्तान में उन्होंने क्या करना शुरू कर दिया था, उनके उनको मारना स्टार्ट कर दिया था, ठीक है। जब क्लिंटन ईयर्स चल रहे थे 1999 में, तो उस टाइम पर तो 1980 में एक जो मतलब सोवियत यूनियन के द्वारा एक अटैक करवाया गया था, जो कि अलकायदा कहीं ना कहीं उनके हेड थे, जिनका नाम था ओसामा बिन लादेन, जो एक मिलिटेंट मतलब ऑर्गेनाइजेशन चलाते थे, तो उन्होंने टेररिस्ट अटैक करा था कहाँ पर, यूएस में। कब किया था? 9/11 अटैक तो याद ही होगा आप लोगों को। तो यहाँ पर वही डेट बताई गई कि अमेरिका के उन्होंने फोर मतलब क्या किया था, फोर ईयर प्लान्स को उन्होंने हाईजैक कर दिया था। 19 हाईजैकर्स थे उसमें, तो उन्होंने फोर टारगेट मतलब रखे थे वहाँ पर। एक था नॉर्थ पोल, साउथ पोल और थोड़ा सा बता रही हूँ। देन उसके बाद पेंटागन बिल्डिंग थी जो डिफेंस हेडक्वार्टर था, देन यूएस कांग्रेस था, ठीक है, याद आ गया होगा आप लोगों को आई थिंक. तो अटैक किया था। तो यही एक मतलब हम लोगों ने एक एग्जांपल बताई है कि जिसके बेसिस हम लोगों ने छोटी छोटी स्टेट्स ने मिलकर क्या किया था, अपने नेशनल इंटरेस्ट को। नेक्स्ट यहाँ पर बताया गया है कि TRADITIONAL VIEW OF SECURITY जो है, लास्टली यहाँ पर यही बताया गया है कि मोस्टली हम लोगों ने जो भी थ्रेट्स जो हैं वो कहाँ से हम लोग को देखने को मिलते हैं कि एक कंट्री की SECURITY को सबसे बड़ा थ्रेट उसके बॉर्डर के बाहर से उसको मिल सकता है। लाइक अगर हम लोग इंडिया और पाकिस्तान की एग्जांपल लें तो इंडिया को हमेशा अपनी टेरिटरी बेसिस SECURITY थ्रेट्स जो हैं उसको मतलब तंग करते रहते हैं। जैसे कि यहाँ पर इंटरनेशनल सिस्टम जो है उस, उस टाइम पर हम लोगों ने देखा कोल्ड वार के टाइम पर एक ब्रूटल एरिना देखने को मिला था जिसमें कोई सेंट्रल अथॉरिटी नहीं थी जो पूरे नेशंस को कंट्रोल करे, उनके बिहेवियर को कंट्रोल करे। और आप लोगों ने भी देखा होगा कि 1945 से लेकर 1991 का जो टाइम पीरियड था उसमें बहुत ज़्यादा क्लैशेस जो थे ऑल ओवर द वर्ल्ड देखने को मिले, ठीक है, जस्ट बिकॉज ऑफ कि टू सुपर पावर्स जो थी वो भिड़ंत थी, मतलब भिड़ रही थी या फिर हम लोग बोल सकते हैं उनमें कन्फ्लिक्ट चल रहा था। तो एक कंट्री में थ्रेट जो है वो वायलेंस की शेप, शेप भी ले सकता है, जिससे कि एक सेंट्रल अथॉरिटी का होना बहुत ज़रूरी है जो कि कुछ लिमिट्स लगाए, जिसको हम लोग सेंट्रल अथॉरिटी किसको कहा जाएगा, एक पर्टिकुलर गवर्नमेंट को कहा जाएगा। अब वर्ल्ड पॉलिटिक्स में आप लोगों को तो इतना पता ही है कि कोई सेंट्रल अथॉरिटी इतना ज़्यादा, मतलब सेंट्रल अथॉरिटी के अलावा कोई भी इतनी रिस्पॉन्सिबल गवर्नेंस होती ही नहीं है जो इतने अच्छे मतलब रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाए जो प्रॉपरली नेशनल इंटरेस्ट को प्रमोट करे। और उसके बाद हमारे वर्ल्ड लेवल पर एक ही ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जिसका नाम है यूनाइटेड नेशन।
उसके अलावा कोई भी ऐसी अथॉरिटी नहीं है जो पूरे नेशंस को कंट्रोल कर सके, पूरे मतलब उसके अलावा ऐसा कोई भी इंस्टीट्यूशन हो ही नहीं सकता है। तो प्रेजेंटली आप लोगों ने भी देखो उसमें कि कौन कौन से उसके मेंबर्स हैं, उसकी अथॉरिटी को कितने मेंबर्स मेंबरशिप जो है उसमें अलो है, मेंबरशिप कितनी अलो है उसमें, और कौन कौन लोग उसको अब ओबे करेंगे, किस तरह की अथॉरिटी होगी, ये सब उसमें आप लोग को मतलब जो चार्टर बना हो उसमें सब कुछ मिल जाएगा, ठीक है। देन वर्ल्ड पॉलिटिक्स में हम लोग यही बोलेंगे कि एक कंट्री की यही रिस्पॉन्सिबिलिटी है, उसके लिए यही मेन एजेंडा यही होना चाहिए कि उसकी नेशनल SECURITY या उसकी जो मेन SECURITY पर्पस है उसको इन्हांस मत करे, वो हो सके तो इसको इम्प्रूव करने की कोशिश करे और जितना हो सके अपने ऑर्डिनरी सिटीजन्स को वो मतलब ऐसे ट्रेनिंग स्किल्स जो है वो प्रोवाइड करे ताकि वो खुद खुद को डिफेंड कर सके। आई होप आप लोगों को समझ में आया होगा। Thanks for listening and may God bless you all.